तो ये जो क्वेश्चन नंबर वन है, पहला क्वेश्चन है, ये है आपका ratio of spirit and water जो है 80 लीटर के एक मिक्सचर में कितना है, सेवन इज टू नाइन। तो अपने पास एक ऐसे जार है ए, इसमें क्या है आपका 80 लीटर है, 80 लीटर, और इसमें है आपका spirit and water, spirit and water का जो रेशियो है सेवन इज टू नाइन है, यही बात बोला है। इसके बाद है आपका कि ए से 20 लीटर उठा के बी में रख दिया गया है, मतलब ए से 20 लीटर निकाला गया और बी में रख दिया गया, तो बी में अभी जो स्ट्रेंथ है वो कितना हो गया, 20 लीटर। अच्छा, जब आप पूरा का पूरा मिक्सचर ही निकाल रहे हैं तो रेशियो जो है वो सेम ही रहेगा, तो इसमें में बी जो अभी दिख रहा है आपको, इसमें एस और डब्ल्यू का जो रेशियो है सेवन इज टू नाइन ही होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और ए में जो पहले 80 था अभी कितना बचेगा, 60 लीटर बचेगा, या ऐसे लिख लीजिए 80 था, 20 चला गया, अभी जो है ए में कितना बचेगा, 60 लीटर बचेगा, कोई दिक्कत नहीं है। और इसमें एस एंड डब्ल्यू का रेशियो जो 60 लीटर बचा है इसमें भी spirit एंड water का जो रेशियो होगा वो क्या होगा, सेवन इज टू नाइन। यह है अपना 60 लीटर टोटल। अच्छा, अगर हम दोनों को जोड़े तो 7 और 9 हो गया 16 है, और इस 16 यूनिट का वैल्यू है 60 लीटर। ये बात तो समझ में आ रही है, 16 ही यूनिट है, 60 लीटर है। यूनिट एंड लीटर, ये 60 लीटर वैल्यू है, तो यूनिट एंड वैल्यू को हम सब्ट्रैक्ट या फिर डिवाइड कुछ भी नहीं कर पाएंगे, एक दूसरे में कन्वर्ट करके ही किया जा सकता है। इसके बाद बोला है कि 20 litre of water is added to A. 20 litre निकालने के बाद, 20 लीटर मिक्सचर निकालने के बाद इसमें 20 लीटर पानी ऐड किया जा रहा है, तो 20 लीटर पानी ऐड किया जा रहा है। क्या इस 20 लीटर को हम डायरेक्टली रेशियो में ऐड कर पाएंगे? नहीं, क्योंकि 20 लीटर वैल्यू है, यहाँ पे 7 और 9 क्या है, यूनिट है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए 60 का वैल्यू 16 है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम ऐसे बोल सकते हैं कि अगर ये 60 का वैल्यू 16 है तो 20 का वैल्यू क्या होगा, 60 का वैल्यू 16 है तो 20 का वैल्यू होगा 16/3, क्योंकि इधर एक तिहाई हो रहा है तो ये भी एक तिहाई हो रहा है। अभी ये 16/3 क्या हो गया है, यूनिट, इसको आप आराम से ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। ये 16/3 आखिर में है क्या, यही तो है पानी। 20 लीटर पानी को यूनिट में कन्वर्ट करेंगे तो 16/3 हो जाएगा। अभी इसको आराम से आप जोड़ पाएंगे, तो spirit में तो कोई चेंज ही नहीं हुआ है, पानी हो गया है 9 जोड़ 16/3, तो सात तिया इक्कीस हो जाएगा और नौ तिया सत्ताईस और सोलह क्या हो जाएगा, 43। ये बात अब समझ गए। तो पानी ऐड करने के बाद जो है water और spirit, spirit और water का जो रेशियो है वो हो गया इक्कीस इस टू तैंतालीस, यहाँ तक ठीक है। फिर क्या है कि अभी 32 litre of mixture is taken out and mixed again into B, find the ratio of spirit and water in B. इसके बाद काम खत्म नहीं हुआ है, अभी जो है बी में क्या है आपका 20 लीटर पहले से था, spirit एंड water का रेशियो क्या है सेवन इज टू नाइन, और ये वैल्यू कितना है 20 लीटर, यही है ना 20 लीटर। इसमें 32 लीटर ऐड किया गया है। 32 लीटर कहाँ से निकाला गया है, ए से। तो ए में रेशियो है 21 और 43 का, इक्कीस इज टू तैंतालीस का, और ये कितना है 32 ऐड किया गया है। अभी जो है भैया हमें क्या करना है, देखिए 32 और 20, 20 और 32 का अगर आप रेशियो देखेंगे तो रेशियो कितना आ रहा है 20 और 32 का, चार पच्चे बीस, चार अट्ठे बत्तीस। तो जो वॉल्यूम है उसका अनुपात अगर पाँच अनुपात आठ है तो हम यहाँ यही सोचेंगे ना कि अगर यूनिट का अनुपात भी अनुपात भी पाँच अनुपात आठ आ जाता तो आप आराम से ऐड और सब्ट्रैक्ट कर सकते थे। तो हमें क्या करना है इसके बाद देखिए, ऊपर नौ सात सोलह आ रहा है, नीचे क्या आ रहा है चौंसठ आ रहा है। सोलह एंड चौंसठ में अभी जो रेशियो है, रेशियो आपका पाँच अनुपात आठ का नहीं है। पाँच अनुपात आठ बनाने के लिए ऊपर हमने चार से गुना किया, दोनों जगह देखिए चौंसठ चौंसठ हो गया है, अभी सेम हो गया है। फिर पाँच अनुपात आठ आठ के लिए ऊपर पाँच गुना कर दीजिए, नीचे आठ गुना कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, इसको हम और भी तो सिंप्लीफाई कर सकते हैं। आठ से ये देखे जाए तो ये आठ बार में कैंसिल हो जाएगा ना, सोलह चौका चौंसठ, आठ बार में कैंसिल हो जाए। बोले कि हाँ भैया कैंसिल तो हो गया। अभी बात है कि इसको क्या हम और सिंपल कर सकते हैं, तो आंसर है सिंपल कर सकते हैं। देखिए दोनों को जोड़ के जो आ रहा था ना उसमें कोई चेंजेज आप नहीं कीजिए, ऊपर सोलह और चौंसठ को बचा के रखना है, बाकी जो आपने मल्टीप्लाई किया उसका रेशियो ले सकते हैं। इधर आठ से मल्टीप्लाई किया, ऊपर चार एंड पाँच से, तो ए दो बार में चला गया। आपके मन में डाउट हो सकता है कि सोलह एंड चौंसठ को डिस्टर्ब क्यों नहीं किया, क्योंकि अगर सोलह एंड चौंसठ को डिस्टर्ब करेंगे तो सात एंड नौ भी डिस्टर्ब हो जाएगा, इसलिए हमने डिस्टर्ब नहीं किया है। इसके बाद अगर आप देख पा रहे हैं तो जो चीज़ें बन के आई है कि ऊपर हमें पाँच से मल्टीप्लाई करना है, नीचे क्या मल्टीप्लाई करना है दो से। पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर कितना आ जाएगा, ए वाला वैल्यू आ जाएगा पैंतीस, इधर आ जाएगा पैंतालीस। दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वैल्यू कितना आ जाएगा बयालीस, और इधर वैल्यू आ जाएगा छियासी। दिख रहा है आपको? तो छः पाँच ग्यारह, आठ चार बारह, एक तेरह, और इधर आ गया पाँच दो सात, चार तीन सात। तो जो रेशियो आया है वो सतहत्तर is to one thirty one आया है। तो एक क्वेश्चन में थोड़ा कैलकुलेशन था, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन अगर आपको मिक्सचर का आइडिया है कि कैसे हम वॉल्यूम को यूनिट में कन्वर्ट करते हैं तो आप चीज़ों को थोड़ी आसानी से कर पाते हैं। और जहाँ तक बात है कि हमें इतना टाइम लगा क्योंकि हमें समझाना है, एग्जाम में आपको समझाना नहीं होता है, तो आप थोड़ा और जल्दी कर पाएंगे। चलते हैं दूसरे क्वेश्चन के पास।